Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। यूपी vridha pension 31 जुलाई 2024 से किसके खाते में तीन तीन हज़ार रुपये की पेंशन आएगी और किसके खाते में पेंशन नहीं आएगी। जी हाँ साथियों, अगर आप उत्तर प्रदेश में वृद्धावस्था पेंशन का लाभ लेते हैं तो जो 31 जुलाई 2024 से वृद्धावस्था पेंशन का पैसा मिलना शुरू होगा तो किसके खाते में पेंशन का पैसा आएगा और किसके खाते में पेंशन नहीं आएगा, यानी कि किसको पेंशन नहीं मिलेगा, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। और अगर आपका पेंशन रुका हुआ है, चाहे आप विधवा पेंशन लाभार्थी हों, दिव्यांग पेंशन लाभार्थी हैं, तो आपको क्या करना है कि आपके खाते में पेंशन का पैसा आ जाए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के वृद्धावस्था पेंशन लाभार्थी अभी भी अप्रैल, मई, जून की पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें अभी तक पेंशन का पैसा नहीं मिला है। देखिए, जो उत्तर प्रदेश में बुढ़ापा पेंशन लेते हैं उन्हें अभी भी अप्रैल, मई, जून की पेंशन का इंतज़ार है, यानी कि 2024-25 की पहली किस्त का इंतज़ार है। जबकि विधवा और दिव्यांग पेंशन का पैसा राज्य सरकार की तरफ से रिलीज कर दिया है और इसकी लिस्ट भी अपलोड हो चुकी है। हमने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि जो विधवा पेंशन का और दिव्यांग पेंशन का पैसा है वह पेंशन लाभार्थियों के खाते में पहुंच चुका है और उसकी लिस्ट भी पोर्टल पर अपलोड हो चुकी है। लेकिन कुछ पेंशन लाभार्थी, चाहे दिव्यांग हो, विधवा हो, अभी भी ऐसे हैं जिनके खाते में अभी भी पेंशन का पैसा नहीं आया है। तो वह क्यों नहीं आया है वह भी आपको बताएंगे। लेकिन अभी भी कितने ही दिव्यांग पेंशन और विधवा पेंशन लाभार्थी ऐसे हैं जिनके खाते में अभी तक पेंशन नहीं पहुंचा है। तो उनके लिए हम बता दें, अगर आप दिव्यांग पेंशन लेते हैं, विधवा पेंशन लेते हैं और अभी तक आपको पेंशन नहीं मिला है अप्रैल, मई, जून का, तो सबसे पहले आपको अपने खाते को एनपीसीआई से लिंक कराना होगा, नहीं तो आपके खाते में पेंशन का पैसा नहीं पहुंचेगा। चाहे आपका पेंशन दो साल पहले पुराना रुका हुआ हो, तीन साल पुराना रुका हुआ हो, यानी कि आपको अपने बैंक अकाउंट को एनपीसीआई पोर्टल पर लिंक कराना होगा, तभी जा कर के आपके खाते में पेंशन का पैसा आएगा। अगर आपका केवाईसी भी नहीं हुआ होगा तो भी आपके खाते में पेंशन का पैसा नहीं आएगा।
इकतीस जुलाई 2024 से वृद्धावस्था पेंशन के 32 लाख से ज़्यादा पेंशन लाभार्थियों के खाते में राज्य सरकार की तरफ से पेंशन का पैसा दिया जाएगा। लेकिन यह पेंशन का पैसा भी उन्हीं खाते में आएगा जिन पेंशन लाभार्थियों का खाता एनपीसीआई पोर्टल से लिंक होगा। और अगर आपने अभी तक अपने खाते को एनपीसीआई पोर्टल से लिंक नहीं कराया है तो जल्द से जल्द करा लीजिए, नहीं तो आपका भी पेंशन रुक सकता है। देखिए, जो 31 जुलाई 2024 से पेंशन का पैसा दिया जाएगा वह भी जो एनपीसीआई पोर्टल पर लिंक बैंक अकाउंट होंगे उन्हीं खाते में आएगा। और जो भी आपका खाता आधार से जुड़ा होगा उन्हीं बैंक खाते में आपका पेंशन का पैसा आएगा। अगर आपके पास एक से ज़्यादा बैंक खाते हैं तो जिस खाते में भी आपका डीबीटी सही होगा उसमें पेंशन का पैसा दिया जाएगा। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।